दोस्तों, भारत में tiktok के साथ 59 चाइनीज ऐप जो है इंडिया में बैन हो चुका है। इसमें से बहुत ऐप्स जो थे बहुत ही इंडिया में पॉपुलर थे। तो मैं इस वीडियो में आपको उन chinese apps का indian alternative या non chinese alternative बताऊंगा जिसका इस्तेमाल आप उन chinese apps के बदले कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
सबसे पहले दोस्तों मैं tiktok और likee के बदले आपको सजेस्ट करूंगा dubsmash, जो कि एक जर्मन ऐप है। उसके बाद दूसरे नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा roposo, जो कि एक indian ऐप है। उसके बाद तीसरे नंबर पे मैं सजेस्ट करूंगा mitro, जो कि indian ऐप है। उसके बाद चौथे नंबर पे मैं सजेस्ट करूँगा जो कि indian ऐप है।
chingari,
उसके बाद पांचवें नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा bolo indya, जो कि indian ऐप है।
तो दोस्तों इस तरह से आप tiktok और likee की तरह इन ऐप्स का इस्तेमाल भी शॉर्ट वीडियो क्रिएशन में कर सकते हैं।
उसी तरह से यदि आप ऑफलाइन फाइल शेयरिंग के लिए share it और xender का इस्तेमाल करते थे तो उसके बदले मैं आपको एक नंबर पे सजेस्ट करूंगा फाइल्स गो, जो कि यह google का ऐप है, अर्थात यूएसए का ऐप है। दूसरे नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा share all. इस नाम से बहुत सारे ऐप है प्ले स्टोर पे, लेकिन आप ध्यान दे लेंगे कि share all के नीचे लिखा होना चाहिए quantum for you lab India private limited, ये indian ऐप है। दूसरे नंबर पे मैं आपको share all सजेस्ट करूंगा। तीसरे नंबर पे जो ऐप मैं आपको सजेस्ट करूंगा jio switch, जो कि रिलायंस का ऐप है, यानी यह भी एक indian ऐप है। चौथे नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा wi fi file transfer, ये जर्मनी का ऐप है, यह भी आप इस्तेमाल कर सकते हैं।
यदि आप cam scanner का इस्तेमाल करते थे पेज को स्कैन करने के लिए तो उसके लिए मैं आपको एक नंबर पे सजेस्ट करूंगा माइक्रोसॉफ्ट का यह ऐप है ऑफिस लेंस, जो कि यूएसए का ऐप हो गया। दूसरे नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा adobe scan, यह भी यूएसए का ऐप है। तीसरे नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा clear scan, यह थाईलैंड का ऐप है। और चौथे नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा kagaj scanner, यह इंडिया का ऐप है, जो कि अभी थोड़ा सा इसमें और इम्प्रूवमेंट चाहिए, लेकिन ये भी ऐप आप यूज कर सकते हैं।
यदि आप uc browser, C M browser, एपुस ब्राउज़र, डी ब्राउज़र का यूज करते थे तो इसके जगह पे मैं आपको एक नंबर पे सजेस्ट करूंगा google क्रोम, जो कि यूएसए का ऐप है। दूसरे नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा ओपेरा मिनी, यह नॉर्वे का ऐप है, यह uc ब्राउज़र की तरह ही बहुत कम डाटा यूज करता है। तीसरे नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा मोजिला फायरफॉक्स, यह भी यूएसए का ऐप है। चौथे नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा माइक्रोसॉफ्ट एज, यह भी यूएसए अमेरिका का ऐप है। और पांचवें नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा jio ब्राउज़र, जो कि इंडिया का ऐप है। अगर आप न्यूज़ के लिए uc news का इस्तेमाल करते थे तो उसके लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप uc news के जगह पे एक नंबर पे यूज कर सकते हैं google न्यूज़ का, जो कि यूएसए का ऐप है, google का ऐप है इसलिए। और दूसरे नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा डेली हंट, जो कि इंडिया का ऐप है।
तीसरे नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा इन शॉर्ट्स, जो कि इंडिया का ऐप है। और चौथे नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा जियो न्यूज़, यह भी इंडिया का ऐप है। यदि आप स्क्रीन रिकॉर्डिंग के लिए डी यू रिकॉर्डर यूज करते थे तो उसके जगह पे मैं आपको एक नंबर पे सजेस्ट करूंगा एजेड स्क्रीन रिकॉर्डर, जो कि वियतनाम का ऐप है। दूसरे नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा screen recorder and video recorder, जो कि यूएसए का ऐप है। तीसरे नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा स्क्रीन रिकॉर्डर नो एड्स, यह वियतनाम का ऐप है। और चौथे नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा स्क्रीन रिकॉर्डर, जो कि ऐप स्मार्ट का बनाया हुआ ऐप है, यह इंडिया का ऐप है। इनमें से आप कोई भी ऐप स्क्रीन के रिकॉर्डिंग के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। महिलाओं के फैशनेबल कपड़ों के लिए यदि आप सीन का या रोमवी का यूज करते थे या ऑनलाइन शॉपिंग के लिए क्लब फैक्ट्री का यूज करते थे तो उसके लिए मैं एक नंबर पे आपको सजेस्ट करूंगा मिंत्रा। मिंत्रा एक indian ऐप है, यहाँ से आप शॉपिंग कर सकते हैं। दूसरे नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा ए जियो, यह रिलायंस का, यह भी indian ऐप है। तीसरे नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा फ्लिपकार्ट। फ्लिपकार्ट का फाउंडर तो indian था, लेकिन अभी यह ऐप जो है अमेरिकन ऐप है, क्योंकि इसमें 70% हिस्सेदारी जो है वालमार्ट कंपनी की है। चौथे नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा अमेजन का, यह भी यूएसए का ऐप है। यदि आप क्लीन मास्टर या डीयू क्लीनर यूज करते थे तो उसके जगह पे मैं आपको एक नंबर पे आपको सजेस्ट करूंगा files by Google. Files by Google app जो है यूएसए का ऐप है और यह एक ऐसा ऐप है जिससे आप ऑफलाइन फाइल शेयरिंग भी कर सकते हैं और अपने मोबाइल का फाइल मैनेजमेंट भी कर सकते हैं, जंक फाइल को भी क्लीन कर सकते हैं, कैश फाइल को भी क्लीन कर सकते हैं। तो पहले नंबर पे मैं आपको फाइल्स बाय गूगल को सजेस्ट करूंगा। दूसरे नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा एवीजी क्लीनर, यह चेक गणराज्य का ऐप है। तीसरे नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा सी क्लीनर, जो कि इंग्लैंड का ऐप है। और चौथे नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा S D made. S D made जो है जर्मनी का ऐप है। इसी तरह से यदि आप वायरस क्लीनर या Q Q security centre use करते थे तो उसके जगह पे मैं एक नंबर पे आपको सजेस्ट करूंगा कास्पर स्काई मोबाइल एंटीवायरस,
जो कि स्विट्जरलैंड का ऐप है।
दूसरे नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा एवीजी एंटीवायरस, जो कि चेक गणराज्य का ऐप है। और तीसरे नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा एवास्ट एंटीवायरस, जो कि चेक गणराज्य का ऐप है। दोस्तों, यदि आप वीडियो एडिटिंग के लिए अगर आप वीवा वीडियो का यूज करते थे तो उसके जगह पे मैं आपको एक नंबर पे सजेस्ट करूंगा काइन मास्टर को, जो कि कोरिया का ऐप है। दूसरे नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा InShot video editor and video maker, जो कि यूएसए का ऐप है। तीसरे नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा क्विक फ्री वीडियो एडिटर, जो कि यूएसए का ऐप है। और चौथे नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा पावर डायरेक्टर, जो कि ताइवान का ऐप है। दोस्तों, यदि आप फ्री टेक्स्ट मैसेजिंग या वीडियो कॉल के लिए अगर wechat का यूज करते थे तो उसके जगह पे मैं आपको एक नंबर पे सजेस्ट करूंगा व्हाट्सएप का, जो कि फेसबुक का ऐप है, यह यूएसए का ऐप हुआ। दूसरे नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा टेलीग्राम का, जो कि यूनाइटेड अरब अमीरात का ऐप है।
और तीसरे नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा वाइबर, जो कि लग्जमबर्ग का ऐप है। दोस्तों यदि आप bigo live यूज करते थे तो उसके जगह पे आप टैंगो लाइव यूज कर सकते हैं एक नंबर पे, यह अमेरिका का ऐप है। दूसरे नंबर पे आप पेरिस्कोप यूज कर सकते हैं, यह भी यूएसए का ऐप है, अमेरिका का ही। और तीसरे नंबर पे आप यू, यूज कर सकते हैं live talk free video chat, जो कि इंडिया का ऐप है। उसी तरह से यदि आप स्वीट सेल्फी यूज करते थे तो मैं पहले नंबर पे आपको सजेस्ट करूंगा B six one two beauty and filter camera, जो कि यूएसए का ऐप है। और दूसरे नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा यू कैम मेकअप, जो कि ताइवान का ऐप है। उसी तरह से यदि आप माई वीडियो कॉल यूज करते थे, पहले नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा गूगल डुओ और दूसरे नंबर पे सजेस्ट करूंगा व्हाट्सएप, इससे भी आप वीडियो कॉलिंग कर सकते हैं। तीसरे नंबर पे फेसबुक मैसेंजर से भी आप वीडियो कॉलिंग कर सकते हैं। ये तीनों जो है अमेरिका का ऐप है। दोस्तों यदि आप D U battery saver use करते थे तो उसके जगह पे मैं आपको एक नंबर पे सजेस्ट करूंगा एक्यू बैटरी, जो कि नीदरलैंड का ऐप है। दूसरे नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा Kaspersky battery life saver and booster, जो कि स्विट्जरलैंड का ऐप है। और तीसरे नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा टू बैटरी सेवर, जो कि ताइवान का ऐप है। दोस्तों यदि आप गैलरी या किसी ऐप को लॉक करने के लिए डी यू प्राइवेसी या वॉल्ट हाइड का यूज करते थे तो उसके जगह पे मैं आपको एक नंबर पे सजेस्ट करूंगा नॉर्टन ऐप लॉक, जो कि यूएसए का ऐप है। और दूसरे नंबर पे मैं आपको सजेस्ट करूंगा ऐप लॉक फिंगरप्रिंट, जो कि कोरिया का ऐप है। यदि आप micro blogging site Weibo use करते थे तो उसके जगह पे आप पहले नंबर पे ट्विटर यूज कर सकते हैं, जो कि अमेरिका का ऐप है। और दूसरे नंबर पे रेडिट यूज कर सकते हैं, यह भी अमेरिका का ऐप है। अगर आप बायडू ट्रांसलेट यूज करते थे तो उसके जगह पे आप गूगल ट्रांसलेट यूज कर सकते हैं, जो कि अमेरिका का ऐप है। यदि आप बायडू मैप यूज करते थे तो उसके जगह पे आप गूगल मैप या एप्पल मैप यूज, यूज कर सकते हैं, जो कि दोनों अमेरिका का ऐप है। तो दोस्तों आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा है कमेंट में लिखकर ज़रूर बताइएगा। और यदि अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल सब्सक्राइब करके बेल बटन को ज़रूर दबा दीजिएगा। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में ऐसे ही किसी टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।